बारिश के मौसम में बहुत से कीड़े मकोड़े घर के आसपास मंडराने लगते हैं। इनमें से कुछ हमें नुकसान पहुंचाते हैं और कुछ नहीं, लेकिन कुछ ऐसे भी के होते हैं जिनके काटने से बड़ों के साथ बच्चों को भी परेशानी होती है और ऐसे ही कीटों में से एक होता है मधुमक्खी। मधुमक्खियाँ कई लोगों के डर की वजह हो सकती है क्योंकि इसके डंक से फैलने वाले संक्रमण से व्यक्ति की मौत भी हो सकती है। इसलिए यदि आपके घर के आसपास या भीतर मधुमक्खियों का प्रवेश होता है तो उन्हें बिना मारे हुए कुछ घरेलू नुस्खों से आप आसानी से छुटकारा पा सकते हैं। वैसे तो आप सभी को पता है कि मधुमक्खियों को धुआँ करके बिल्कुल आसानी से भगाया जा सकता है, क्योंकि धुएँ से उन्हें ऐसा लगता है कि उनके आवास में आग लग गई है और फिर वो नई जगह की तलाश करने लगती हैं और वहाँ से चली जाती हैं। तो मधुमक्खियों को घर से भगाने का एक अच्छा तरीका और प्रभावी तरीका धुआँ तो है ही, लेकिन साथ ही साथ और भी कई घरेलू तरीके हैं जिसकी मदद से आप मधुमक्खियों को आसानी से भगा सकते हैं। यहाँ पर आपको बता दें, अगर आप धुएं से मधुमक्खियों को भगाना चाहते हैं तो धुआं करने से पहले सभी खिड़कियां और दरवाज़ों को बंद कर दीजिए ताकि मधुमक्खियां आपके घर में प्रवेश ना कर सकें। धुएं के बाद मधुमक्खियां अपने छत्ते से पूरी तरीके से बाहर निकलने में आठ से दस घंटे का समय लेती हैं, तो आपको इस समय का इंतज़ार करना होगा। तो आपको बता दें एक और प्रभावी नुस्खा जिसमें आपको इस्तेमाल करना होगा सिरका स्प्रे का। जी हाँ, विनेगर स्प्रे मधुमक्खी को घर से बाहर निकालने का एक प्रभावी प्राकृतिक तरीका है और बनाना आसान भी है। एक स्प्रे बोतल में पानी और सिरका इक्वल अमाउंट में समान रूप में मिलाना है। रात में जब मधुमक्खियां सो रही हों तो इनके छत्तों के चारों ओर मिश्रण को हिलाकर स्प्रे करना है और साथ ही घर के उस जगह के आसपास भी स्प्रे करना है जहां पर आपको बहुत सारी मधुमक्खियां दिखाई देती है। ये सभी मधुमक्खियों को आसानी से भगा देगा। मधुमक्खियां अपनी सूंघने की क्षमता पर बहुत अधिक भरोसा करती है, इसलिए सिरके की प्रबल तीखी गंध उन्हें आसानी से दूर किया जा सकता है। वहीं अगला तरीका है जिसमें आपको इस्तेमाल करना है कपूर का। तो मधुमक्खियों को दूर भगाने के लिए 50 ग्राम कपूर को पाउडर बनाकर एक लीटर पानी में मिक्स कर लीजिए और फिर उसमें नीम तेल की कुछ बूंदें मिलाइए। मधुमक्खी वाले स्थान पर अब इस स्प्रे का छिड़काव करिए। इससे आप देखेंगे कि मधुमक्खियों को पूरी तरीके से दूर किया जा सकता है, क्योंकि कपूर की महक मधुमक्खियों को पसंद नहीं होती है। तो वहीं अगला एक और बेहतरीन तरीका है वो है जिसमें आपको इस्तेमाल करना है दालचीनी का, क्योंकि मधुमक्खियों को दालचीनी की तेज गंध से भी नफरत है। मधुमक्खियों को मारे बिना उन्हें अगर आपको भगाना है तो एक सप्ताह तक हर दिन उनके छत्ते के चारों ओर दालचीनी छिड़कें। आप घर के हर उस कोने पर दालचीनी पाउडर डालें जहां पर मधुमक्खियां मौजूद हों। दालचीनी की महक को सूंघते ही मधुमक्खियां नए स्थान की तलाश शुरू कर देती हैं और आपके घर को छोड़कर चली जाती हैं।